Hello guys, नमस्कार, प्रणाम, पहला गुड मॉर्निंग, जय श्रीराम। नए दिन के नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं चंदन और आपका बहुत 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 स्वागत करता हूं अपने ब्लॉग में। तो दिन की शुरुआत कर ली आज हमने मॉर्निंग के नौ बजे से। आज मॉर्निंग बहुत ही खूबसूरत मॉर्निंग है संडे की। और जैसा आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं एक बकरी बधी हुई है। तो इसको अट्ठारह तारीख को इसने एक बच्चा दिया था जिसको हो गया है फीवर और उसको लगानी है सुई। तो हम ऊपर से इसको लेके आए नीचे क्योंकि ऊपर के दोनों पंखे हो गए हैं ख़राब और इसको लेके आए हैं नीचे। तो यहाँ पे इसको बच्चे को सुई हुई लगाएंगे, दवा ववा देंगे। तो आज की मॉर्निंग की सुबह आपको मैं दिखाता हूँ बाहर का क्या व्यू है। तो देखिए मॉर्निंग के नौ ही बजे बहुत तेज़ धूप निकल आई है और हवा भी चल रही है साथ में। जैसा आप देख पा रहे हैं बहुत सारे पेड़ पौधे, घास हिल रही है सामने। तो दोस्तों ऐसा कुछ व्यू है मॉर्निंग का। बारिश वारिश तो आप भूल ही जाओ, मुझे नहीं लगता अब बारिश होगी। बादल भी छटे छटाए रह गए हैं आसमान में और बहुत तेज़ धूप निकल आई नौ बजे। तो इसके बच्चे को लगानी है सुई है पहले, सबसे पहले। और ये वहाँ जाके बैठा है, वो देखो स्कूटी और बाइक ये अपने दीवार के बीच में गैप में, और ये बहुत तेज़ हाँफ भी रहा है। इसको लेकर गए थे शाम को तो इसको था एक सौ चार बुखार। अभी भी देखो ये हाँफ रहा है, हिल रहा है, इसका मतलब हाँफ रहा है। ये एक सौ चार फीवर था इसको। तो अभी नौ बज गए तो काफ़ी लेट हो गए नाश्ता करने के लिए। अब बैठा हूँ मैं नाश्ता करने। नाश्ते में दही, रोटी, घी और चटनी है। तो आज इसी के साथ आज के दिन के पहला भोजन करते हैं हम। तो आप बकरी के बच्चे को लगाएंगे सुई, उसके लिए लेना है एक एम एल। और हम अनट्रेंड आदमी, मतलब ट्रेनिंग पहले ली थी मैंने, लेकिन मेरा हाथ बहुत हिलता है। अब हम इसको नीचे खींचेंगे। ये
तो बुखार बाहर आ रहा है।
ये कल ऐसे ही कर रहा था, झांक झांक।
ये देखो तीन बार
अब उसका बॉडी कैसे संभालू बता, हिल रहा हो
इधर से हिल, वहां भी हिल ही रहा था।
तो तेरे पापा ज्यादा डर रहे हैं
फटाफट गोप
डर लग रही ना,
गोप दो ना, फिर वहीं ले जाते हैं।
एक मुश्किल।
तो ये बकरी पकड़ के वहां पर लगा
खत्म। आराम से पकड़ना, हिलने मत देना।
हिलना मत नहीं।
बा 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 बा।
एक मुश्किल टास्क था बच्चे को सुई लगाना यार, बहुत दिक्कत हो गई, बड़े मुश्किल से मैंने लगाई है। दिल अंदर से मैंने पहले ट्रेनिंग ली थी इसकी, जब बकरी गोट पालन की ट्रेनिंग ले रहा था, लेकिन क्या है ना, इतने महीनों बाद अगर सुई लगानी पड़े तो हाथ तो कांपता ही है। मैं प्रोफेशनल डॉक्टर नहीं हूँ, खाली पहले एक दो बार कैसे सुई लगाते हैं। वैक्सीनेशन की ली थी मैंने ट्रेनिंग, इसकी नहीं ली थी। ये मांस में लगता है, वैक्सीनेशन वाला बॉडी के खाल पर लगता है, वो बड़ी वो। और एक ऊपर से ये बच्चा है, बहुत छोटा बच्चा है, दो या तीन दिन का बच्चा था। ओ बाप रे यार, लग गई सुई, ये देखो पार कर दिया, गजब।
रुको जरा, सबर करो।
गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से। तो दोस्तों आप मेरी कंडीशन देख के पता लगा ही सकते हैं कि आज मैंने कितना काम किया होगा, और बहुत ज़्यादा काम हो गया आज, पूरे दिन वर्किंग रही है। आप टेबल पे देख रहे हैं दो पंखे रखे हुए हैं, एक कूलर का पंखा है, एक बड़ा पंखा है ये वाला। तो अभी अभी मैं इसको बना के बाज़ार से लेके आया हूँ। ये फूक गया था और इसका जो है बुश कट गए थे, तो इन दोनों को बना के लाया हूँ। अब इन दोनों को ऊपर फिट करते हैं। और जो बकरियाँ बहुत दिनों से गर्मी में रह रही थी, कम से कम हफ्ते भर से, उनको थोड़ा सुकून देते हैं। बड़ी गर्मी हो रही भाई साहब, कहाँ गर्मी है रे, ये साला हाथों से पसीना ऐसे टपक रहा है यार। देखो इसके ऊपर ना चादरें लगी हैं तो बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है। और हमने फाइनली एक पंखा फिट कर लिया है और इसको करते हैं फिट, फिर जो पसीना है वो रिलीव हो जाएगा। फाइनली पंखा अटक गया है, पंखा अटक गया और पंखा अटक गया। और अब जोड़ेंगे कनेक्शन। कनेक्शन जोड़ने के लिए सबसे पहले काटेंगे तार।
अरे कहना क्या चाहते?
पागल है, देखा।
तो हमारे दोनों पंखे फिट हो गए हैं, एक घूम रहा है और एक इसको फिट कर रहा हूं, फिर दिखाता हूं। फाइनली बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद हम मेरे दोनों फैन जो हैं ऑन हो चुके हैं। ये रहे, दोनों चालू कर दिए हैं। और बहुत थक गया, पूरा दिन लग गया मुझे इसको खोलने में, सुधारने ले जाने में, उसके बाद फिट करने में। तो दोस्तों आप सभी लोग समझ चुके होंगे कि मैं इलेक्ट्रिशियन बन चुका हूँ। तो दोस्तों बकरे को अब दूसरा डोज लग, डोज लगना है छोटी बच्ची को।
मेरे पापा छुई लगा रहे हैं।
एक एम एल एक एम एल दवा भर रखी है हमने इसमें और ये इसको देना है।
मुझे
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
तो इसको लगना है दूसरा डोज, यहाँ पर लगेगी, मांस में लगाना पड़ता है। उठा दो, आई आ गया, संभालेगी हैं?
सुई लगा रहे हैं, बुखार ही नहीं कर रहा है।
लग गई लग गई लग गई, लक्कू रोने लग गया है, क्या सुई लग गई, याद रखना है तुझे ना।
नहीं आया है।
तो गाइस रात के बज चुके हैं साढ़े दस और बहुत ज़्यादा टाइम हो जा रहा है आजकल, काम करते करते बहुत थक जा रहे हैं। अभी बिस्तर पर लेटते ही बिल्कुल पस्त नींद आ जाएगी। और लक्षित तो सो चुका है आराम से, भाई भी सो गया अपने रूम में इसका। तो अब हम भी सो जाते हैं। रात के साढ़े दस बज गया और कल सुबह मॉर्निंग की ड्यूटी है, साढ़े पाँच बजे निकलना पड़ता है घर से। संडे ऐसे ही गुजर गया आज, काम काम काम, बहुत ज़्यादा काम किया, बहुत ज़्यादा पसीने में लथपथ रहे सुबह। जितने वीक में जितना भी हम आराम करते हैं काम, उतना सब निकल गया कल आज संडे में। और बकरी के बच्चे को अभी दवा पिला के, क्योंकि उसके लिए वेट करना था, नहीं तो मैं पहले ही बिस्तर में आ गया होता। बकरी के बच्चे को साढ़े दस बजे दवा देनी थी, अब दवा दे के फिर आ गया हूँ नीचे। बड़ी मुश्किल से एक बच्चा हुआ था उसका, यार मरना नहीं चाहिए, उसको संभाल के रखना है। सुई हुई लगा दी है दो बार दिन में और दवाइयाँ दे दी हैं, अभी ठीक है। फिर कल मिलते हैं। इसी के साथ ये ब्लॉग यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलेंगे फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए आपको मेरा प्यार भरा प्रणाम। बाय बाय दोस्तों।